Hello student, welcome back to my YouTube channel Anu Tech Education. Anu Tech Education में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। गाइस, हमारे चैनल का नाम है Anu Tech Education और हम यहाँ पे ग्रामर के सारे टॉपिकों को कवर करते हैं ना। आज हम लोग फाइनली Article को भी कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने Article का पूरा बैकग्राउंड देखा, पूरा बेस देखा है हम लोगों ने Article का कि Article कब कब लगता है, किसके साथ नहीं लगता, कहाँ नो Article लगता है। और जो आप लोगों ने, आपकी मैडम ने जो स्कूल में पढ़ाया था, उन कॉन्सेप्टों से भी हटके हमने उनका एकदम उसको पूरा एनालाइज करने के बाद ही हमने कुछ अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए लेकर आए थे, है ना। और उन कॉन्सेप्टों के माध्यम से मैंने आप लोगों को Article के बारे में बताया है ना, और वो भी बहुत आसान तरीके से। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि मैंने Article में किन किन चीज़ों को आप लोगों को एडवांस चीज़ें बताया। यदि आपको Article बिल्कुल भी नहीं बनते, लेकिन यदि आप मेरी पिछले तीन क्लासों को देखते हैं Article की, है ना, पूरी part one, part two, part three, आप लोग मेरी तीनों क्लासों को ज़रूर देखिएगा। यदि आप वो मेरी क्लासेस देखते हैं तो आप जीवन में कभी भी Article को नहीं भूल पाएंगे। और कैसा भी क्वेश्चन, चाहे स्कूल पे हो चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हो, आपके अगर यदि आता है तो आप उसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे, क्योंकि हम लोगों ने बहुत एनालाइज करने के बाद ही ऐसी ऐसी ट्रिकों के माध्यम से देखा है और मैंने बहुत कम समय में आप लोगों को Article कवर करवा दिया है ना, और वो भी वही स्पेसिफिक चीज़ें ही बताया, बाकी मैंने इधर उधर की चीज़ें नहीं बताया है बिल्कुल, है ना, जो एग्जाम पर्पज़ से यूज़फुल होती है वही चीज़ें बताया। देखते हैं आज हम कुछ Practice Questions कर लेंगे। वैसे तो हम बहुत से क्वेश्चन कर चुके हैं पिछली क्लास में, पर हम आज भी कर लेते हैं थोड़े से question. He gave, question number one है, he gave me blank one rupee note, ठीक है ना। तो अब हमें पता है कि क्या है लिखा आ रहा है, वह वन मतलब वह का साउंड आ रहा है गाइस। और मैंने आप लोगों को बताया था कि यदि क से ज्ञ तक आता है, ठीक है, यदि क से लेके ज्ञ तक आता है तो हमें ए लगाना है, और यदि अ से लेके आह तक का साउंड आता है तो उस कंडीशन में हमें क्या लगाना है, एन लगाना है। बस आपको इस रूल्स को याद रखना है, ठीक है। वो ए ई आई ओ यू को भूल जाइए आप, है ना, वो ये सोचिए कि वो कुछ भी नहीं है। लेकिन यदि आपको क से लेके ज्ञ ज्ञानी तक बोलने में कोई भी साउंड आता है, क ख ग घ वाले और अ अनार का, आ आम का, ई इमली का, मतलब आ आ ई ई वाले जो भी साउंड्स आते हैं से लेके आ तक जो भी साउंड आता है तो उन साउंडों के साथ हम लोग एन का प्रयोग करेंगे, ठीक है ना, Article एन का प्रयोग करेंगे। तो देखते हैं, और दा का प्रयोग किसी स्पेसिफिक चीज़ को ही प्रदर्शित करने के लिए किया जाता है, है ना। और हम तो पिछले रूल्स पूरी तीन क्लासों में बात कर चुके हैं कि क्या-क्या रूल्स होते हैं इनके, तो ठीक है, इसीलिए व का साउंड आ रहा है वन रुपीज़, मतलब क से ज्ञा तक बात हो रही तो व का साउंड आ रहा था, इसीलिए हमने यहाँ ए को लिखा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है my father is.
ब्लैंक एम एल ए, ठीक है ना। तो क्या साउंड आ रहा है? एम, ए का साउंड आ रहा है और ए का साउंड किसमें आता है? अ से आह के बीच में आ रहा था, इसीलिए हमने यहाँ पे एन को लगाया, ठीक है ना। Ram was given blank post of peon, ठीक है ना। अब यहाँ पे तो पोस्ट की बात हो रही है, किसी स्पेसिफिक पोस्ट में है, मतलब है ना, कलेक्टर है, चीफ मिनिस्टर है, जो भी हो, तो ये इनके पापा पियून थे, तो एक स्पेसिफिक पोस्ट को प्रदर्शित करता था, इसीलिए हमने यहाँ दा का प्रयोग किया, ठीक है। अब है mister Karan went to blank church to pray, ठीक है ना। तो मिस्टर करण कहाँ जाते हैं? चर्च जाते हैं। क्यों जाते हैं गाइस? प्रे करने जाते हैं। और पिछली क्लास में ही बताया था कि यदि किसी भी स्थान पर स्पेसिफिक चीज़ के लिए जाया जाता है, ठीक है ना, जैसे चर्च जा रहे हैं तो प्रे करने जाएंगे हम लोग, है ना, हॉस्पिटल जा रहे हैं इलाज कराने जाएंगे, स्कूल जा रहे हैं पढ़ने जाएंगे, है ना। तो इस टाइप के जेल जा रहे हैं, कुछ गलत काम किया तो ही जेल जा रहे हैं। तो गाइस ये इस टाइप की चीज़ें जो एक ही काम को शो करती हैं, मतलब चर्च तो जा रहे हैं लेकिन प्रे करने जा रहे हैं, कोई अलग से इन्फॉर्मेशन नहीं है हमें इसमें, इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे नो Article का प्रयोग करा था। हमने पिछली क्लासों में बात कर चुका है कि किन किन के साथ कोई भी Article का प्रयोग नहीं किया जाता, ठीक है ना, चाहे स्कूल, चर्च, हॉस्पिटल या कोई भी प्लेस हो, है ना, कॉलेज है, जैसे प्रिजन है, जेल है ना, तो उन सभी के साथ में कोई Article का प्रयोग नहीं किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है blank European visited our town yesterday. पीछे क्या लिखा है हमें कोई मतलब नहीं है उससे, हमें पता है क्योंकि Article का क्वेश्चन है तो शुरू का देखते हैं हम साउंड इसका कि यूरोपियन है ना, हम ई तो लिखा है, मैडम हमें क्या बताती थी कि बेटा ए ई आई ओ यू जहाँ भी देखा तो एन को चिपका दो, ठीक है ना। लेकिन गलत निकल रहे हैं ना ये रूल्स यहाँ पे, देखिए ए ई आई ओ यू आपने देखा, ठीक है, हम मानते हैं वो भी रूल्स मैडम का कहना सही था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे भी तो ई आ रहा है, है ना, तो अब यहाँ पे और लेकिन साउंड की तो बात अलग है ना, यहाँ तो साउंड हम इस यूरोपियन को हम यूरोपियन थोड़े ना पढ़ रहे हैं, हम इसको यूरोपियन पढ़ रहे हैं और हमारा साउंड you का किस में आ रहा है, क से ज्ञा तक आ रहा है, इसीलिए गाइस इसमें हम लोग ए का प्रयोग करेंगे क्योंकि यूरोपियन you की बात हो रही है इसीलिए, है ना, इसीलिए इस कॉन्सेप्ट को आप लोग भूल जाइए और इस तरीके से याद रखेंगे तो डेफिनेटली कभी भी नहीं भूलेंगे आर्टिकलों को, ठीक है। फिर है यहाँ पे I meet her just half, फिर ब्लैंक दिया है और आवर दिया है, ठीक है ना। तो अब हम इसको कैसा पढ़ रहे हैं, हावर नहीं पढ़ते हम इसको, है ना, आवर पढ़ते हैं ना, घंटे की बात हो रही है, मिनट सेकंड वाले घंटे की, है ना, तो आवर बोल रहे हैं हम इसको। तो जब हम इसको आवर बोलेंगे तो क्या साउंड निकल रहा है इसका, अ से निकल रहा है, और अ से जब साउंड निकल रहा है तो क्या आएगा, एन आएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट है ब्लैंक दिया है स्काई इज ब्लू, ठीक है, स्पेसिफिक है, स्काई है, है ना, अर्थ, स्काई, सन, मून, हम इनके साथ क्या लगाते हैं, दा का प्रयोग करते हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये स्पेसिफिक है, इनके जैसा कोई दूसरा नहीं है, ठीक है, चांद तारों की जैसे दूसरा नहीं है, अर्थ की जैसे दूसरा नहीं, स्काई की जगह कोई भी नहीं ले सकता, ये यूनिक चीज़ें हैं, इसीलिए इनके साथ में हम लोगों ने दा का प्रयोग किया। तो the sky is blue ठीक है, और ब्लैंक दिया है earth moves round the sun, ठीक है। मैंने ये आप पहले फिल इसीलिए कर दिया है क्योंकि फिर मुझे लिखने में टाइम लगता है और लिखने में फिर क्या होता है, आप लोगों को लिखने तक वेट करना पड़ता है ना कि मैम लिखेंगी तब समझाएंगी, इसीलिए पहले मैं बोर्ड में नोट डाउन कर लेती हूँ, उसके बाद बताती हूँ, तो आप लोगों का भी कम समय लगता है और मुझे भी कम टाइम लगता है, नहीं तो मुझे लिखने में टाइम लग जाता है ना और फिर आप लोगों को वेट करना पड़ता है। The earth moves round the sun, तो ये अर्थ भी हमारी स्पेसिफिक थी, इसीलिए हमने यहाँ पर भी द का प्रयोग किया है ना। I hope आप लोगों को समझ में आए होंगे क्वेश्चनों के, और Article ऐसे बताया है मैंने, शायद आप कभी नहीं भूल पाएंगे इन आर्टिकलों को, है ना। अब थोड़े से और क्वेश्चन देख लेते हैं हम इनके। अब कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग, है ना। सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल देखेंगे जो एग्ज़ाम में यूज़फुल होते हैं और जो एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं ना, वही एग्जाम्पलों को हम लोग देख रहे हैं। और मैंने जितने भी आप लोगों को रूल्स बताया उन सभी से मैं आप लोगों को कौन सारे क्वेश्चन करवा रही हूँ, ठीक है, रही हूँ ताकि आप लोगों के सारे डाउट क्लियर हो जाएं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है he is blank university student, ठीक है ना। यू का साउंड आया, यूनिवर्सिटी बोल रहे हैं, यू, यू किस में आ रहा है हम लोगों ने देखा क से ज्ञा तक, है ना, तो क से ज्ञा के बीच में यू भी आ रहा है या यज्ञ का भी आ रहा है, ठीक है, इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे ए का प्रयोग किया, ठीक है। नेक्स्ट है ब्लैंक दिया है Ramayan is a holy book, ठीक है ना, ये एक धार्मिक ग्रंथ की बात हो रही है और हमने अभी आपको बताया था पिछली क्लासों में कि किसी भी धार्मिक ग्रंथ जैसे रामायण है, कुरान है, बाइबिल है ना, गीता है, इन सभी के साथ हम लोग दा का प्रयोग करते हैं, ठीक है, इसीलिए हमने यहाँ दा का प्रयोग किया। He died of blank malaria, ठीक है, ये एक बीमारी का नाम है और बीमारी के नाम के पहले कोई भी Article का प्रयोग नहीं किया जाता। ओके, या तो नन लिखा आएगा आपके पास तो नन लिखिए, या फिर ये साइन बना होता है नो Article का साइन है, या हम लोग इसकी जगह नन भी लिख सकते हैं, ठीक है, नन ऑफ this भी आता है तो आप इसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं और इस ये भी एक साइन है नो Article का, ठीक है, तो इसमें नो Article का प्रयोग किया जाएगा। Okay, he is died of malaria, कोई बीमारी है उसके साथ कोई भी Article का प्रयोग नहीं करेंगे, जैसे कोई दिनों के नाम है, महीनों के नाम है, उनके साथ भी हम कोई भी Article का प्रयोग नहीं करेंगे, ठीक है ना। I saw a woman with blank umbrella, ठीक है, अब हमें आगे पीछे का कुछ नहीं देखना है, हमें ये देखना है कि बात अम्ब्रेला की हो रही है और अम्ब्रेला में कौन सा साउंड आ रहा है, अ, है ना, अ का साउंड आ रहा है अम्ब्रेला में, तो इसीलिए हमने यहाँ एन लगा दिया, ठीक है ना। आप ए ई आई ओ यू वाले कॉन्सेप्ट में बिल्कुल भी मत जाइए। नेक्स्ट है खालिस्तान ब्लैंक दिया है, earth is surrounded by water, ठीक है। अब हमें ये देखना है, है हमारा Article का क्वेश्चन और यहाँ क्या लिखा है अर्थ, ठीक है ना, तो बात काई की हो रही है, अ की हो रही है, लेकिन अब हम यहाँ साउंड नहीं देखेंगे क्योंकि अर्थ एक स्पेसिफिक चीज़ है, जैसे अर्थ स्काई है ना, पृथ्वी की बात हो रही, पृथ्वी, चांद, तारे, है ना, सूरज, ये जितने भी होते हैं हमारे, ये सारे यूनिक चीज़ें होती हैं और जितनी भी यूनिक चीज़ें होती हैं उन सभी के साथ डिफाइन चीज़ें हैं ये।
इन, इनके अलावा कोई दूसरा नहीं है इस पृथ्वी पे, इसीलिए ये क्या है, स्पेसिफिक है। स्पेसिफिक के कारण इनके साथ द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, ठीक है ना। अब हम लोग नेक्स्ट देखेंगे, he will come on blank Sunday. मैंने अभी आपको बताया कि किसी भी बीमारी के नाम के पहले, दिनों के नाम के पहले कोई भी Article का प्रयोग नहीं किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट है honesty is the best policy. Blank में दिया रहेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइज ये, और एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, इसीलिए मैंने प्रीवियस कम से कम 10 से 12 सालों के एग्जाम में जो क्वेश्चन पैटर्न था और जिस जिस टाइप के क्वेश्चन पेपर पूछा था, मैंने वो सारे क्वेश्चन आप लोगों को कवर करवा दिए और कॉन्सेप्ट भी मैंने एक एक कॉन्सेप्ट बता चुकी हूँ आपको, ठीक है। क्योंकि ये एक प्रोवर्ब है, एक कहावत है ना, honesty is the best policy बोलते हैं हम, ईमानदारी ही अच्छी नीति है, इस टाइप से आप लोगों ने सुना होगा शायद कभी। तो ये एक स्लोगन है, ठीक है ना, इसीलिए इनके साथ सुविचार बोल सकते हैं एक प्रकार से हम लोग, स्कूलों में बोला जाता है सुविचार, तो ये इसीलिए इसके साथ में भी कोई Article का प्रयोग नहीं किया गया है ना। I hope आप लोगों को आज की क्लास समझ में आई होगी गाइस। आज हम लोगों ने कॉम्पिटिटिव एग्जाम के भी सारे क्वेश्चनों को लगभग कवर कर चुका है जो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है Article में, है ना। I hope आप लोगों को पसंद आई होगी आज की क्लास। तो यदि आपको कुछ डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको किस पार्ट में समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो मैं आप लोगों को उस पार्ट का रिप्लाई भी दे दूँगी, ओके। और thanks for watching this video. मिलते हैं हम अगली क्लास में, तब तक के लिए ओके बाय बाय, ठीक है ना। अब नए कॉन्सेप्ट के साथ देखेंगे अगली क्लास क्या होने वाली है हमारी।